क्या आपको पता है कि FastAPI के अंदर आउट ऑफ द बॉक्स आपके पास Swagger डॉक्यूमेंटेशन आती है? Swagger डॉक्स क्या होते हैं और किस तरीके से ये काम करते हैं? Let's jump into it. सबसे पहले आपकी स्क्रीन के सामने यहाँ पे हम गूगल पे जाते हैं। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे हम लिखते हैं Swagger डॉक्स। Swagger डॉक्स जैसे आप लिखेंगे तो आपके पास Swagger डॉक्यूमेंटेशन आ जाएगी। ये क्या होती है और किस तरीके से काम करती है, you can read it up और इसको आप गौर से देख सकते हैं और इसको पढ़ सकते हैं कि इसका Swagger डॉक्यूमेंटेशन किस तरीके से काम करती है whenever you create some kind of application. और ये क्यों ज़रूरी होती है? बेसिकली हमारे पास डेवलपर जो होते हैं बेसिकली उनको interactive machine and human readable API documentation फराहम करने के लिए। और जैसे आपको मैंने पहले दिन बताया था कि हम क्या करते हैं, बैक एंड के थ्रू एपीआई प्रोवाइड करते हैं जो फ्रंट एंड पे फिर डिस्प्ले की जाती है। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से ये काम करता है Swagger डॉक्स। आपने क्या करना है, कोई भी एक ऐप बनानी है। मैं यहाँ पे 4 नंबर फोल्डर बनाता हूँ ताकि सारे लेसन सेपरेट रहें। सो इसको मैं Swagger डॉक्स कह देता हूँ और यहाँ पे हम मेन डॉट पाई बनाएंगे अपनी, ठीक है। मेन डॉट पाई के अंदर मैं जो बेसिक कोड है हमारा FastAPI का उसे मैं पेस्ट करता हूँ। और आप यहाँ पे देखें कि फ्रॉम FastAPI हमने इंपोर्ट किया FastAPI, यहाँ पे हमने इंस्टेंशिएट कर ली अपनी ऐप और यहाँ पे इसका गेट जो एक राउट है वो हमने बनाया और इसको रूट राउट हमने बोल दिया। और रूट राउट के अंदर अगर आप गौर करें आप कोई भी मैसेज रिटर्न कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे किया था कि we are learning at codanics dot com और ये हमने यहाँ पे इसको लिख लिया। और जैसे ही हम इसको रन करते हैं अगेन तो यहाँ पे यूविकॉर्न मेन और बल्कि मुझको सी डी ज़ीरो फोर में जाना पड़ेगा। Now I can run uvicorn main app dot py और इसको रीलोड के साथ मैं रन करता हूँ और यहाँ पे मैं क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। अब आप मज़ा देखिएगा। अब यहाँ पे आपने देखा कि हमारे पास सिर्फ एक ही राउट जो है वो अवेलेबल है, ठीक है। अब हम दूसरे तीसरे राउट्स भी यहाँ पे बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बनाता हूँ at the rate app dot post route और पोस्ट राउट के अंदर हम कुछ भी लिख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं इसको बेसिक राउट के अंदर ही बनाता हूँ, बेसिक डायरेक्टरी के अंदर ही, और यहाँ पे हम इसको, अ, कोई भी एक मैसेज दे देते हैं हेलो वर्ल्ड, और मैं इसको बोल देता हूँ this is a post request, ठीक है। और इसके बाद हम एक और डिफाइन करते हैं अपना राउट और उसको हम कर देते हैं पुट, ठीक है। और इसको हम कोई भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे देते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कह देता हूँ आइटम आईडी, और फिर इसकी बेस पे मैं कोई भी एक चीज़ जो है उसको मैसेज को प्रिंट कर देता हूँ आइटम आईडी के बगैर। जैसे मैंने इसको कंट्रोल एस कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं कि नीचे ये सेव हो रही है और जैसे ये मेरे पास सेव हो रही है, if I refresh this, आपको यहाँ पे कुछ नहीं नज़र आ रहा होगा। रीज़न बिहाइंड that, क्योंकि हमने जो यहाँ पे 3 राउट्स क्रिएट किए हैं बेसिकली हमने उनको यहाँ पे देखना है कि किस तरीके से हम उसको व्यू कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे जाएं टॉप पे और one two seven point zero point zero dot one colon eight thousand slash के बाद आप डॉक्स लिखेंगे तो आपके पास इसकी Swagger डॉक्यूमेंटेशन इस तरीके से ओपन हो जाएगी FastAPI की, जो आउट ऑफ द बॉक्स आपके पास अवेलेबल होती है।
जितने भी राउट्स आपने बनाए हैं यहाँ पे आप उनको देख सकते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें आपके राउट्स के अंदर और किस तरीके से आप उनको यूज़ कर सकते हैं, एप्लीकेशन किस तरीके से बनानी है, अगर उसके अंदर कोई स्कीमा अवेलेबल है, कोई डेटाबेस आपने कनेक्ट करना है, you can also, uh, check that out. Post route है, फिर आपके पास रिक्वेस्ट राउट है, पुट राउट है, there are many routes that you can develop. और ये बेसिकली आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं whenever you want to create an app, और ये बेसिकली आपको एपीआई की डायरेक्ट इंटीग्रेशन देते हैं। अब आपने क्या करना है, एक छोटी सी असाइनमेंट आपकी ये है कि आपने गूगल पे जाना है, यहाँ पे देखना है Swagger docs for FastAPI, ठीक है। आप अगर इसको देखेंगे कॉन्फ़िगर Swagger डॉक्स, तो यहाँ पे आपके पास ये लिंक आ जाएगा and you can actually see कि आपके पास कौन-कौन सी किस्म के Swagger डॉक्स जो हैं वो अवेलेबल होते हैं and how you can actually, uh, highlight those Swagger docs as well, ठीक है, और अपने राउट्स को किस तरीके से आप बना सकते हैं। And, uh, this is how you can actually use Swagger docs inside FastAPI. अब मुझे पता है कि हमारे लेक्चर्स के अंदर काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल आपके लिए न्यू होंगी, तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि जो असाइनमेंट दी जाती है वो आप साथ-साथ करते जाएं, इस तरीके से आप सीखते जाएंगे। अदरवाइज़ आपको भी पता है कि दिमाग ऐसे होगा और आपको समझ नहीं आएगी कि किस तरीके से आगे मूव करना है। Follow me, subscribe, share and like this video because this helps us a lot. See you in the next one. क्या ख्याल है? लें फिर। Yes, see you in the next one.